HDFC mobile app में आपने अपना डेबिट कार्ड कैसे ढूंढना है और उसके लिमिट्स कैसे change करने हैं, इसके बारे में बात करेंगे। इसके पहले कि हम कंटिन्यू करें, आपका एक HDFC bank account होना ज़रूरी है और आपने उस बैंक अकाउंट पे रजिस्टर होना भी ज़रूरी है। उसके अलावा आप ये नहीं कर पाओगे। सो डेबिट कार्ड ढूंढने के लिए हमने पहले जो है वो मेन्यू का ऑप्शन है यहाँ पे, तो मेन्यू दबाना है। मेन्यू दबाने के बाद आप देख पाओगे कि दूसरा ऑप्शन जो है वो पे का ऑप्शन है। पे पे आप जब दबाओगे तब आपको यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं कि आप पेमेंट कैसे करते हो या रिचार्ज करना है, बिल पेमेंट करना है, ये सब ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने में मिल जाते हैं। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन अगर आप देखोगे तो कार्ड्स करके एक ऑप्शन है, उस पर हम दबाने वाले हैं। और कार्ड्स ऑप्शन के बाद यहाँ पे मेरा एक क्रेडिट कार्ड भी है, तो यहाँ पे डेबिट कार्ड भी दिख रहे हैं मेरे। तो मेरा एक डेबिट कार्ड है और उसका यहाँ पे ऑप्शन है डिटेल्स देखने के लिए। तो उस पर क्लिक करने के बाद थोड़ी बहुत ऐसे डिटेल्स देखने में मिल जाएगी जहाँ पे मैं पिन change कर पाऊँगा, यहाँ पे ब्लॉक भी कर पाऊँगा अगर मुझे ब्लॉक करना है तो। अगर मैं शो मोर दबाता हूँ तो ये मेरा नाम, कार्ड का टाइप, रिवॉर्ड पॉइंट्स वगैरह ये सब देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे लिमिट्स में अगर आप देखोगे तो कस्टमाइज ऑप्शन है। तो अगर आपको लिमिट्स change करना है, यानी आप एक टाइम पे कितना खर्चा कर सकते हो ये कार्ड पे, या फिर बाहर जाने के बाद, या फिर आप एक मर्चेंट के पास कितना खर्चा करना चाहते हो, यानी एक शॉप में कितना खर्चा करना चाहते हो, ये सब लिमिट्स आप change कर सकते हो। तो यहाँ पे लिमिट्स के अंडर मैंने कस्टमाइज पे प्रेस करना है। कस्टमाइज पे क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं कि ATM withdrawal, online spending, merchant outlets और कॉन्टैक्टलेस के लिमिट्स जो है मुझे कौन से करने हैं, क्या change करना है। अगर मैं चाहता हूँ तो ये ऑनलाइन स्पेंडिंग का ऑप्शन वगैरह भी बंद कर सकता हूँ, यानी मेरे कार्ड पे कोई ऑनलाइन स्पेंड नहीं होगा। तो मैं फ़िलहाल के लिए मुझे कोई change नहीं करना, तो मैं कंफर्म दबा दूंगा। तो अगर मैं थोड़ी बहुत समझो मुझे ऑनलाइन की लिमिट change करनी है, मैंने ऑनलाइन की लिमिट change कर दी, मर्चेंट की लिमिट change कर दी और कॉन्टैक्टलेस मैंने change कर दिया टू नाइन थाउजेंड। तो मुझे, मुझे अगर ये चेंजेस सेव करना है तो यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन आएगा, कैंसिल का ऑप्शन आएगा, मुझे कंफर्म दबाना है। कंफर्म दबाने के बाद यहाँ पे आपको देखने में मिल जाएगा कि you have successfully updated the following limits of your debit card. मैंने टोटल लिमिट change नहीं करी है, फिर merchant outlet, online limit, contactless limit, ये सब मैंने change करा है। सो, इसके बाद मैंने डन प्रेस करना है और डन प्रेस करने के बाद आप वापस डेबिट कार्ड समरी के पेज पे आ जाओगे। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप debit card HDFC bank पे देख पाओगे और उसके लिमिट्स change कर पाओगे। अगर आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप और कौन से वीडियो देखना चाहेंगे। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में।